दोस्तों, अगर आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है और बहुत ज़्यादा पेट फूल जाता है, अफारा सा लगा रहता है, पेट में भारीपन सा लगा रहता है, तो इस वीडियो को पूरा देखना। आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर के आई हूँ, अगर आपने इस नुस्खे का इस्तेमाल किया तो आपके पेट में कितनी भी भयंकर गैस बन रही हो, कितना भी आपका पेट भारी लग रहा हो, मात्र पाँच मिनट में आपको आराम लगेगा, यानी पाँच मिनट में आपको आराम मिल जाएगा। ये नुस्खा बहुत बेहतरीन है। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। फेसबुक पर देख रहे हैं फॉलो जरूर कर लेना और इस वीडियो को दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो यहाँ पे gas ki problem को ख़त्म करने के लिए सबसे पहली सामग्री हम लेंगे, ये है दोस्तों घी, जो हम रोटियों में चुपड़ के खाते हैं। ये आपको घी ले लेना है, बिल्कुल आधा चम्मच। आधा चम्मच घी लेने के बाद में इसको हम किसी बर्तन में डालेंगे और इसको पिघल जाने देंगे, ये थोड़ा जमा हुआ है। अब इसमें जो दूसरी सामग्री हम डालेंगे ये है दोस्तों क्या, ये है हींग, ठीक है। ये हींग आपको डालनी है आधा चम्मच। घी आपका पेट साफ करेगा। घी से क्या होगा, आपका जब सुबह आप फ्रेश होने जाएंगे तो आपका पेट बिल्कुल क्लीन होगा। अब ये जो हमने हींग डाली है, ये आपकी पेट की जो गैस है इसको बिल्कुल फिनिश कर देगी, यानी कि ख़त्म कर देगी। आप देखना जैसे ही आप इस नुस्खे का सेवन करेंगे, आपके पेट में कितनी भी गैस बन रही हो आपको तुरंत आराम मिलेगा, गैस आपकी बाहर होगी। तो यहाँ पे मैंने हींग डाल दिया। हींग को हल्का सा भूना है, बहुत ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। और इसके बाद में अब इसको हम निकालेंगे एक कटोरी में। ये मैं आपको इस वीडियो में दो नुस्खे बताऊंगी, जो भी आपको पसंद हो, यानी कि बहुत से लोगों को घी पसंद नहीं होता है या वो घी खाना पसंद नहीं करते हैं या उनको घी सूट नहीं करता है, तो मैं दो नुस्खे इसमें बताऊंगी, तो आप ज़रूर ट्राई करके देखना। तो यहाँ पे क्या करूँगी, ये ठंडा हो गया है तो अब इसको मैं डालूँगी एक कटोरी में। और अभी इसमें हमें कुछ सामग्री और मिलानी है, तो वीडियो में बने रहना। वीडियो पसंद आए लाइक करिए और दोस्तों कमेंट करके मुझे इतना ज़रूर बताना कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए और आप लोग कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं। अगर आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे तो मैं आपका नाम लूँगी अपने वीडियो में, तो इसलिए कमेंट करके बताइए आप लोग कि आप लोग कहाँ से वीडियो देख रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नुस्खा हमारा तैयार हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे क्या, अदरक। अब अदरक का चाहें तो आप इसमें अदरक का रस ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास में मान लीजिए अदरक का पाउडर नहीं है, यानी कि सौंठ का पाउडर नहीं है, तो आप इसमें अदरक का रस ले सकते हो। और अगर आपके पास में सौंठ पाउडर है, इसी अदरक को सुखा करके बनाया जाता है, तो आपके पास में अगर इसका पाउडर है तो आप वो ले लीजिए, यानी कि सौंठ पाउडर। ये आपके पेट की गैस के लिए बहुत अच्छा है, रामबाण नुस्खा है, करके देखिएगा। आप मेरा नाम लेंगे, पाँच मिनट में आपको मिलेगा। दोस्तों आप सभी लोग आए हैं NAMRATA BHADAURIAIndianyoutuber channel पर, इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर जरूर कर देना।
यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं आधा छोटा चम्मच डाल दे रही हूँ ये जिंजर पाउडर, यानी कि सौंठ का पाउडर आधा चम्मच डालूंगी। आप चाहे तो रस भी इस्तेमाल कर सकते हो, मैं बार बार बोल रही हूँ। चलिए, ये आपके पेट में जैसे कि जब गैस बनती है, जब पेट में बहुत ज़्यादा गैस बन जाती है तो हमारे पेट में दर्द भी होने लगता है, नसें भी फूल जाती हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि गैस बनने लगती है और गैस हमारी जाकर के सीने में चढ़ जाती है, यानी कि ऊपर चढ़ने लगती है। तो आपको कभी भी ऐसा लगे कि गैस बन रही है बहुत ज़्यादा, तो आप तुरंत इस नुस्खे को बनाइए और खाइए। आप देखना तुरंत आपको आराम मिलेगा। और अगर आपके बहुत ज़्यादा पुरानी problem है गैस कब्ज की, तो आप इस नुस्खे को लगातार ले लेना, तो आप देखना आपकी ये problem ही फिनिश हो जाएगी, यानी ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने सारी सामग्री डाल दी है। यहाँ पे मैंने घी हो गया है, हींग हो गया है और इसमें डाल दिया है जिंजर पाउडर। अगली सामग्री हम इसमें डालेंगे काला नमक। काला नमक का इस्तेमाल हमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है, बिल्कुल चौथाई चम्मच इसमें डाल देना है। अगर आपके पास में ब्लैक सॉल्ट नहीं है, यानी कि काला नमक नहीं है, तो इसमें आप सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। लेकिन काला नमक से क्या होता है कि बहुत जल्दी आपकी गैस पास होगी, यानी कि क्या होता है कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो हमारे पेट में खाना जो सड़ता है, जब खाना सड़ता है, पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता है, तो उनसे बैक्टीरिया पनप जाते हैं और वही सड़ा हुआ खाना आपके पेट में गैस बनाता है। तो आपकी वो problem को ही एक ख़त्म कर देगा, तो गैस बनेगी कहाँ से, जब खाना ही नहीं सड़ेगा पेट में। आप जो कुछ भी खाएंगे आपका अच्छे से पच जाएगा, गैस बाहर हो जाएगी। जब गैस ही नहीं बनेगी तो पेट में कहाँ से भारीपन आएगा। तो चलिए सारी चीज़ों को डालने के बाद में अब इसको करते हैं मिक्स। अब इसके बाद में बात करते हैं इसको आपको सेवन कैसे करना है, यानी कि खाना कैसे है। आपका दोस्तों ये नुस्खा पूरा बन करके तैयार हो चुका है, बढ़िया सा। चलिए आपको क्या करना है, इसमें से एक चम्मच इस नुस्खे को, एक चम्मच इस होम रेमेडी को आपको ले लेना है और इसको कैसे खाना है, आप इसको लीजिए, मतलब खाइए। खाने के बाद में आप चाहे तो इसको गटक जाइए और पानी ले लीजिए, एक गिलास आप गुनगुना पानी ले लीजिए और ये नुस्खा ले लीजिए एक चम्मच, इस नुस्खे को खाइए, ठीक है। और एक यहाँ पे देखिए ये मैंने एक कप पानी लिया है, आप चाहो तो एक गिलास भी पी सकते हो और आप चाहो तो एक कप भी पी सकते हो, लेकिन आपको गुनगुना पानी लेना है। इतना आप कर लेना, आपको पाँच मिनट में then there आराम मिल जाएगा। पेट का भारीपन, पेट की गैस, अफारा, सारी problem फिनिश हो जाएगी। अब मैं आपको बताऊंगी दूसरा नुस्खा। दूसरे नुस्खे में आपको क्या लेना है, दूसरे नुस्खे में आपको लेना है दोस्तों लहसुन। अब आप लहसुन देख के घबरा मत जाना, मैं इसलिए बता रही हूँ कि बहुत से लोग घी पसंद नहीं करते हैं खाना। बहुत से लोगों को तो इतनी दिक्कत होती है कि अगर घी की स्मेल भी सूंघ लेना तो उनसे उनको उल्टी आ जाती है। तो <laughs> ऐसे लोगों के लिए मैंने ये दूसरा नुस्खा बता रही हूँ।
आप चाहे तो कोई सा भी नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे ये वाला चाहे वो वाला, जो भी आपको पसंद हो। तो मैंने दोनों को बात की, मतलब तो दोनों को दिमाग में रख करके मैंने ये बता रही हूँ नुस्खा। तो आपको क्या करना है, लहसुन की कली ले लेनी है, इसका छिलका निकाल देना है। अब लहसुन भी क्या करता है, जो ये आपका जो मेटाबॉलिज्म है, यानी कि जो कुछ भी खाते हैं वो सड़ता है, उसकी सड़न को ये रोकता है। खाना खाते हैं वो हजम हो जाएगा, जब हजम हो जाएगा तो भैया आपका पेट में गैस बनेगा ही नहीं, पूरा गैस बाहर होगा। आपको क्या करना है, इसका छिलका निकाल देना है। अब इसका छिलका निकालने के बाद में इसका सेवन आपको कैसे करना है। अब मान लीजिए ये काफ़ी तीखा होता है, यानी कि अगर आप इसको, वैसे तो आप इसको ऐसे ही खा सकते हो, लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि काफ़ी तीखा लग रहा है खाने में, तो आप क्या करें, इस लहसुन की कली को गैस पर ले जा कर के चाहें तो आप तवे के ऊपर गर्म कर लें, या फिर गर्म का मतलब थोड़ा सा भून लें, या फिर आप गैस पर डायरेक्ट इसको भून लीजिए, विद छिलके के भून लीजिए, बाद में छिलका छील लीजिए, तब आप इसको खा सकते हैं। उससे जैसे कि आप इसको थोड़ा सा आग में भून लेंगे या तवे पर भून लेंगे तो इसका जो चरपरापन है, जो तीखापन है, वो बिल्कुल गायब हो जाएगा, जिससे कि आप इसको आराम से चबा करके खा सकते हैं। अब आप अगर नहीं चबाना चाहते हैं तो इसको ऐसे ही जैसे कि आप टैबलेट वगैरह खाते हैं, टैबलेट की तरीके से भी आप इसको गटक सकते हैं पानी के साथ में। लेना है आपको गुनगुना पानी, पानी के साथ में आप इसको खा जाइए। अगर आप नियम से सुबह खाली पेट या दिन में कभी भी आपको गैस बन रही है तो आप उस टाइम खा लीजिए, और उसके बाद में आप एक दो दिन इसको खाली पेट और ले लेना, तो आप देखना आपकी गैस बननी ही बंद हो जाएगी और gas ki problem आपकी पाँच मिनट में गैस की फिनिश हो जाएगी problem. आप लोग जब गैस बन जाती है तो आप लोग टैबलेट वगैरह लेते मत लिया करिए, घरेलू नुस्खा का यूज करिए, आपको आराम मिलेगा और कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। ठीक है, तो आप ये लहसुन की कली को पानी के साथ इसका सेवन करिए और मुझे कमेंट करके बताना कैसा लगा है मेरा नुस्खा। आपको तुरंत आराम मिलेगा गैस में, kabz में, अफारा में, पेट के भारीपन में। चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।